भाजपा ने स्वच्छता रैंकिंग में delhi के 90 स्थान पर आने को शर्मनाक बताते हुए अरविंद Kejriwal और aam aadmi party पर जोरदार हमला बोला है। delhi BJP अध्यक्ष vireandra Sachdeva ने aap पर निशाना साधते हुए कहा कि ये शर्मनाक है। Cm अरविंद Kejriwal ने MCD में अपने कार्यकाल के दौरान delhi को पेरिस बनाने का वादा किया था, पर आज स्वच्छता रैंकिंग में delhi 90 स्थान पर है। उन्होंने कहा कि अरविंद Kejriwal शासन में delhi की स्वच्छता सेवाएं सबसे खराब स्तर पर चली गई। Cm Kejriwal ने वादा किया था कि जब MCD पर aam aadmi party का शासन होगा तो वो delhi की स्वच्छता के लिए अतिरिक्त संसाधन देंगे, लेकिन एक साल बाद आज delhi वासी ठगे हुए महसूस कर रहे हैं। ये देखकर आश्चर्य होता है कि स्वच्छ भारत सर्वेक्षण में भाग लेने वाले देश के छोटे-छोटे शहरों में सर्वेक्षण में राष्ट्रीय राजधानी 90 स्थान पर है। दरअसल delhi भाजपा अध्यक्ष ने कहा कि यह अफसोस की बात है कि aam aadmi party ने एक साल में 3 लैंडफिल साइटों को साफ करने का वादा किया था, लेकिन delhi वासियों को पूरी तरह से निराश कर दिया, क्योंकि जनवरी 2024 में लैंडफिल साइटें उसी स्थिति में थी जैसे जनवरी 2023 में थी जब आपने MCD पर कब्जा कर लिया। vireandra Sachdeva के मुताबिक जैसे लैंडफिल साइटों को साफ करने में ये विफलता पर्याप्त नहीं थी, तो आज स्वच्छ भारत सर्वेक्षण का परिणाम सामने आया है। उसने delhi वासियों को बुरी तरह से निराश किया है। चौंकाने वाली बात यह है कि आवासीय और बाजार क्षेत्र की सफाई में MCD को असंतोषजनक 59% अंक मिले हैं, जिसका मतलब है कि सड़कों से मुश्किल से 59% कचरा हटाया जाता है। इसी तरह सर्वेक्षण में कहा गया है कि MCD delhi के केवल 71% हिस्से में कचरा संग्रहण करती है, जिससे पता चलता है कि 29% delhi वासी खुली सड़कों पर कचरा फेंकने के लिए मजबूर है। घर घर से कचरा संग्रहण के आंकड़े जब आवासीय और बाजार क्षेत्र की सफाई के साथ रखकर देखे जाते हैं तो हमें यह समझने का कारण मिलता है कि हम शहर की सड़कों पर कचरे के ढेर को क्यों देखते हैं और RWA इसकी शिकायत क्यों कर रहा है। आज घरों की बैकलेन में शून्य स्वच्छता है। Sachdeva ने आगे कहा कि आज शहर में MCD द्वारा संचालित अधिकांश सार्वजनिक शौचालय गंदे और अस्वास्थ्यकर हैं और जल्द ही वो सोशल मीडिया पर सार्वजनिक भागीदारी के साथ गंदे सार्वजनिक शौचालय को बेनकाब करने का अभियान भी चलाएंगे। delhi के बिगड़ते स्वच्छता मानक के लिए aam aadmi party के पार्षदों का भ्रष्टाचार जिम्मेदार है, जिसे वो जल्द ही उजागर करेंगे। delhi की स्वच्छता रैंकिंग में फिसड्डी साबित होने पर BJP ने delhi के Cm अरविंद Kejriwal को घेरा है।